हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, 7 मार्च 2018 की Prelims Updater Series में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम द हिंदू और पीआईबी की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो न्यूज़ आई है आज वो मेनली आई है India by the Nile festival 2018 के बारे में। तो इसके बारे में जो न्यूज़ है वो देख लेते हैं कि India by the Nile festival 2018 क्या है। देखो, India by the Nile festival 2018 है वो मेनली इजिप्ट के कैरियो सिटी में आयोजित किया जा रहा है। तो ये ध्यान रखना, इजिप्ट का मतलब मिस्र। तो एक बार हम मिस्र की लोकेशन है वो देख लेते हैं, इसी के साथ जो नील रिवर है उसके बारे में, क्योंकि उन दोनों से रिलेटेड है तो वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये मेनली इजिप्ट की लोकेशन है जो आप देख सकते हो यहाँ पे, और ये इसमें से जो रिवर बह रही है वो है नील रिवर। ये इसकी मेन लाइफ लाइन है। जिस तरीके से हमारे इंडिया की जो मेन रिवर है वो गंगा रिवर है, होली रिवर है, उसी तरीके से इजिप्ट की मेन रिवर है वो है नील रिवर। तो इसके बारे में हम एक बार थोड़ा बेसिक पॉइंट है वो हम देख लेते हैं। और इजिप्ट का एक हिस्सा है वो मेनली थोड़ा है वो आता है एशिया महाद्वीप में, और बाकी जो मैक्सिमम हिस्सा है वो आता है अफ्रीका महाद्वीप में। तो कुछ बेसिक चीज़ें वो हमने यहाँ पे डिस्कस भी की हैं। और यहाँ पे है स्वेज, गल्फ ऑफ स्वेज है, यहाँ पे रेड सी की लोकेशन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और यहाँ पे है स्वेज कैनाल। तो स्वेज कैनाल किस किस को कनेक्ट करती है? स्वेज कैनाल मेनली कनेक्ट करती है मेडिटेरियन सी और गल्फ ऑफ स्वेज को। ये तो है बेसिक चीज़ ध्यान रखने की भाई जो रेड सी वाला जो एरिया अगर मेडिटेरियन सी से कनेक्ट हो रहा है तो वो स्वेज कैनाल के थ्रू हो रहा है यहाँ पे, क्योंकि ये हमारे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। सारा जो यूरोपियन यूनियन से जो ट्रेड होता है हमारा मैक्सिमम वो इसी रास्ते से होता है, तो ये काफ़ी अहम रास्ता है हो जाता है। इसके लिए कुछ बेसिक पॉइंट हमने यहाँ पे देखे हैं। और यहाँ पे अरेबियन डेजर्ट है, तो ये मेनली इजिप्ट की बेसिक लोकेशंस वगैरह हम देखी। ये नील रिवर है जो काफ़ी आके फिर यहाँ पे अपना डेल्टा बनाती है, नील डेल्टा, जो काफ़ी लंबा डेल्टा है। और यहाँ पे ये बेसिक चीज़ें थी जो डिस्कस की। अब चलते हैं न्यूज़ की तरफ। न्यूज़ ये है कि जो नील फेस्टिवल 2018 है वो किसके द्वारा होस्ट किया जा रहा है। तो देखो, सबसे पहली बात ये आती है कि नील फेस्टिवल 2018 है ये मेनली आयोजित किया गया है एम्बेसी ऑफ इंडिया, मतलब जो भारत का दूतावास है ना इजिप्ट के अंदर, उसके द्वारा ये होस्ट किया गया है। इसके साथ ही और भी इसमें मिला वो है मौलाना आज़ाद सेंटर है जो कि इंडियन कल्चर के साथ मिला हुआ है। इसके साथ ही एक और है वो है इंटरटेनमेंट कंपनी नेटवर्क है। इंटरटेनमेंट कंपनी नेटवर्क जो है उसके द्वारा, और जो इसी के साथ मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद सेंटर और इसके साथ इंडियन एम्बेसी, इन तीनों के द्वारा मिलकर इसको आयोजित किया जा रहा है। अब इसमें होता क्या है, इस फेस्टिवल में ये होता है कि जो इंडियन फूड हुआ, इंडियन डांस हुआ, Indian music, yoga, virtual arts, puppets मतलब कठपुतली कला हुई, इन सारे सबके जो इवेंट है वो आयोजित होते हैं तथा इंडियन कल्चर के बारे में उन्हें अवेयर है वो करवाया जाता है। और मेनली इंडिया और ये इजिप्ट के रिलेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसके लिए इसे आयोजित किया गया है। हर साल नील में, मतलब हर साल है ये इजिप्ट में आयोजित किया जाता है। तो यह बेसिक चीज़ तो हमने यहाँ पे डिस्कस की है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वही है animal welfare board of India के बारे में। सॉरी, तो न्यूज़ ये है कि animal welfare board of India है, इसका जो ऑफिस था वो पहले था चेन्नई में, तमिलनाडु में। तो अब इसे ट्रांसफ़र कर दिया गया है चेन्नई से मतलब हरियाणा में वल्लभगढ़ में। तो ये इसके लिए बेसिक पॉइंट है वो आया है। तो हम इसके बॉडी के बारे में देख लेते हैं कि animal welfare board of India के बारे में क्या है। देखो ये एक स्टेचुरी बॉडी है जो 1962 में एक एक्ट के तहत बनाई गई थी। तो यह बेसिक चीज़ ध्यान रखनी है। अब क्यों बनाई गई थी यह बॉडी? इसलिए बनाई गई थी ताकि जो जानवरों की जो हरासमेंट होता है, जानवरों को कई बार परेशान किया जाता है, जैसे उनको सर्कस वगैरह में ज़्यादा उनको टॉर्चर वगैरह किया जाता है, तो उन सबको रेगुलेट करने के लिए ताकि जानवरों को प्रताड़ित ना किया जाए, उन एनिमल की वेलफेयर के लिए इस बॉडी का निर्माण है वो किया गया था। स्टार्टिंग में यह बॉडी थी वो आती थी यहाँ पे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंतर्गत, बट बाद में इसे 1990 के बाद इसे ट्रांसफर कर दिया गया था इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के अंदर। तो ये चीज़ भी हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है कि इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के अंतर्गत यह बॉडी आती है, स्टेचुरी बॉडी है। काम क्या है? एनिमल वेलफेयर के लिए काम करती है ताकि जानवरों को टॉर्चर वगैरह ना किया जाए। अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो आई है हेली टैक्सी के बारे में। हेली टैक्सी सर्विस है वो स्टार्ट हो गई है बेंगलुरु में। इसके बारे में पहले भी एक आर्टिकल आया था जुलाई के टाइम पे, तो उस टाइम पे यह प्रस्तावित थी और अब यह टैक्सी सर्विस है वो स्टार्ट है वो हो गई है। देखो सीन ऐसा है कि बेंगलुरु की जो सिटी का एरिया है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स है और वहाँ पे सड़कों वगैरह की लेंथ वगैरह चौड़ाई इतनी है नहीं, क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लेक्स होने की वजह से। इसीलिए वहाँ की गवर्नमेंट ने क्या किया कि भाई जो वहाँ का एयरपोर्ट है वो सिटी से काफ़ी दूर है, अप्रोक्सीमेट 70-80 किलोमीटर के आसपास। तो सिटी को एयरपोर्ट से कनेक्ट करने के लिए एक रास्ता वो बनाया गया था हवाई रूट में, उसको बोला गया था हेली टैक्सी। इसमें होगा क्या, हेलीकॉप्टर के द्वारा सिटी के लोग हैं जो एयरपोर्ट जाना चाहते हैं उनको ट्रांसफ़र किया जाएगा, मतलब एक तरीके से हेलीकॉप्टर को टैक्सी के रूप में यूज़ किया जाएगा। तो यह सर्विस है वो स्टार्ट की गई है सिटी से एयरपोर्ट को कनेक्ट करने के लिए, ताकि लास्ट मैन कनेक्टिविटी है वो स्थापित की जा सके। सबसे पहले कहाँ स्टार्ट हुआ है? ये बेंगलुरु में स्टार्ट हुआ है। ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट जो न्यूज़ आई है वो आई है सुभाष चंद्र गर्ग कमेटी के बारे में। तो यह UPSC पूछ सकती है, आजकल 2-3 दिन से काफ़ी सुर्खियों में रही है, तो इसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। देखो बात ऐसी है, जो हमारे इकोनॉमिक एडवाइजर के सेक्रेटरी हैं उनके लिए है वो है सुभाष गर्ग। तो उनकी अध्यक्षता में कमेटी है वो बनाई है फाइनेंस कमेटी, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने। इसका काम क्या है, इस कमेटी का काम यह है कि भाई हमारे देश में जो फिनटेक सेक्टर है उसको आगे लेके जाना। फिनटेक सेक्टर का मतलब यह है कि फाइनेंस प्लस टेक्नोलॉजी है, उसकी हेल्प से हमारे देश का जो फाइनेंस सेक्टर है उसको आगे लेके जाना, सीधी सी बात यही है। अब होगा क्या, देखो इसमें होगा ये कि टेक्नोलॉजी है उसका यूज़ करते हुए जो लोगों के पास फाइनेंशियल सर्विस होती है ना, जैसे कि बैंक जो भी सर्विसेज प्रोवाइड करवा रहा है, चाहे ATM हो पैसा देने की या फिर और भी तरह की जो जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं वो सारी सर्विसेज आती हैं फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ में। तो इन फाइनेंशियल सर्विसेज को बढ़ाने के लिए ताकि कस्टमर को और दिक्कत ना हो और कस्टमर फ्रेंडली माहौल हो बना रहे, इन सब के लिए टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा उसी डायरेक्शन में। तो एक कमेटी बनाई गई है। ऑब्जेक्टिव जैसा हमने डिस्कस किया कि जो वेरियस इश्यूज हैं रिलेटिंग टू डेवलपमेंट है, जैसे फिनटेक सेक्टर के बारे में। फिनटेक सेक्टर का मतलब यहाँ पे ये है फाइनेंस प्लस टेक्नोलॉजी, मतलब टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हुए हमें फाइनेंशियल सेक्टर को आगे लेके जाना है। अब इसमें गवर्नमेंट ने ये सुझाव देने की बात की है कि भाई जो UIDAI जो कि आधार कार्ड का सीन है उसकी हेल्प से या फिर GSTN network हुआ या फिर और भी जो इंपॉर्टेंट डाटा है, मतलब और भी जो नई टेक्नोलॉजी वगैरह है, इनका यूज़ करते हुए किस तरीके से हम फाइनेंशियल सर्विसेज को आगे लेके जा सकते हैं, इसकी सुझाव देने के लिए सर सुभाष चंद्र गर्ग कमेटी है यह बनाई गई है।
और जो MSMEs है, micro small and medium enterprise हैं, उनकी वजह से भी हम किस तरीके से उनके साथ किस तरीके से हम कोलेब्रेशन करके जो फाइनेंशियल सर्विस है कस्टमर को वो प्रोवाइड करवा सकते हैं, उन सब के लिए इस कमेटी का रिकमेंडेशन दी जाएंगी। फिर उनको उसके तरीके से एक्शन है वो ली जाएंगी। अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो आई है आज स्पेशल स्टेट के बारे में कि जो आंध्र प्रदेश है वो स्पेशल स्टेट की मांग है वो लगातार कर रहा है, तो उसको लेके न्यूज़ आई है। तो इसमें UPSC एक तो ये पूछ सकते हैं कि स्पेशल स्टेट के क्या क्या मतलब फ़ायदे वगैरह होते हैं। तो देखो हर स्पेशल स्टेट के फ़ायदे तो काफ़ी सारे होते हैं, बट हम एक दो अगर देखें मेन पॉइंट के नज़रिए से, स्पेशल स्टेट का सबसे बड़ा फ़ायदा तो एक तो ये होता है कि भाई जिस भी स्टेट को फंडिंग वगैरह मिलती है ना सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत, तो उसको एक तो फंडिंग है वो सेंट्रल गवर्नमेंट दे देती है। देखो नॉर्मल स्टेट को अगर जैसे कोई भी सेंट्रल के द्वारा स्कीम चलाई जा रही है तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट है उसको 70% फंड देती है और 30% फंड स्टेट को खुद को एक तरीके से अपना इकट्ठा करना पड़ता है। बट अगर वहीं पे स्पेशल स्टेट का दर्जा दिया गया है तो 90% जो फंड है वो तो देती है सेंट्रल गवर्नमेंट और 10% फंड है वो स्टेट को करना पड़ता है। इसके साथ ही जैसे उनको टैक्स में भी काफ़ी छूट मिली होती है, इसके साथ उनका जो फंड है जो कि उनको पर्टिकुलर अपने टारगेट के लिए फंड दिया जाता है कि भैया आपको अपने एरिया में डेवलपमेंट करना है, वो फंड भी क्या होता है फाइनेंशियल ईयर के साथ लेप्स नहीं होता है। नॉर्मली देखो ये होता है कि किसी भी स्टेट को अगर फंड दिया जा रहा है तो वो फाइनेंशियल ईयर जो ही खत्म हो रहा है, जैसे 2017-18 का फाइनेंशियल अगर मार्च एंड में खत्म हुआ और मार्च एंड तक अगर वो फंड यूज़ नहीं किया गया तो वो फंड लेप्स हो जाता है। बट जो स्पेशल स्टेट होते हैं उनका फंड लेप्स नहीं होता है, वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ऐड हो जाता है। टैक्स बेनिफिट, इस तरह के काफ़ी सारे प्रावधान होते हैं। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात देखो, सबसे अच्छा पॉइंट ये आता है कि स्पेशल स्टेट का जो प्रोविजन है वो हमारे संविधान में नहीं है। ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान रखनी है। संविधान के बाद जो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल थी, प्लानिंग कमीशन वाला सीन था, उसके द्वारा ही इसे स्टार्ट किया गया था। अब इसमें किस बेसिस पे स्पेशल स्टेट का दर्जा है वो दिया जाता है। इसमें मेनली 2-3 क्राइटेरिया होते हैं। जैसे कि सबसे पहली बात तो आती है वो आती है काफ़ी हिली वाला एरिया हो या फिर जिनकी पॉपुलेशन काफ़ी कम हो और ट्राइबल एरिया हो, मतलब वहाँ पे आदिवासी एरिया की जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा है, या फिर इंटरनेशनल बॉर्डर वाला एरिया हो, या फिर जो स्टेट है काफ़ी पिछड़ा होता है, उन सब के बेसिस पे स्पेशल स्टेट का दर्जा दिया जाता है। तो अभी क्वेश्चन ये सामने आता है कि भाई इंडिया में कितने स्टेट है जिनको स्पेशल स्टेट का दर्जा दिया गया है। तो अभी हमारे देश में कुल मिला के देखा जाए तो 11 स्टेट हैं वो स्पेशल स्टेट के दर्जे में आते हैं। कौन कौन से हैं वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। देखो स्टार्टिंग में थे वो मेनली 3 ही स्टेट आते थे। कौन कौन से आते थे स्टार्टिंग में? 3 जो स्टेट आते थे उनमें सबसे पहले स्टेट का नाम आता है वो आता है आसाम, उसके बाद नागालैंड और उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर। तो स्टार्टिंग में 3 थे, इसके बाद धीरे धीरे 8 स्टेट और शामिल किए गए। 8 स्टेट कौन कौन से हैं? सबसे पहले लेते हैं नॉर्थ ईस्ट के, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, उत्तराखंड आता है, उसके बाद त्रिपुरा आता है, हिमाचल प्रदेश और सिक्किम। तो इसको कुल मिला के हमारे पास 11 स्पेशल स्टेट हैं इंडिया में। और अभी एक जो बात चल रही है वो चल रही है आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश मांग इसलिए कर रहा है क्योंकि देखो आंध्र प्रदेश का जो मैक्सिमम एरिया है काफ़ी वो चला गया तेलंगाना राज्य में, क्योंकि तेलंगाना जो राज्य है वो आंध्र प्रदेश से ही टूट के बना है। तो इसलिए आंध्र प्रदेश का यह कहना है कि हमारे पास इकोनॉमी के इतने रिसोर्सेज नहीं है, अभी काफ़ी बड़ी मात्रा में हमारा रेवेन्यू वगैरह उसका लॉस हो गया, तो हमें एक स्पेशल स्टेट का दर्जा मिलना चाहिए ताकि हम अपना डेवलपमेंट ढंग से कर सकें। तो उसको लेके सारा मामला है वो चल रहा है। तो इसमें UPSC बेसिक इन चीज़ों को पूछ सकती है, तो एक बार आप इनको देख लेना ताकि एग्जाम वगैरह में हमें कोई दिक्कत ना हो।
तो ये थी डिस्कशन। एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं आज हमने क्या डिस्कस किया। आज हमने सबसे पहले नील फेस्टिवल 2018 के बारे में डिस्कस किया, जो कि इंडियन एम्बेसी, इसी के साथ मौलाना आज़ाद सेंटर और इसी के साथ इंटरटेनमेंट कंपनी नेटवर्क है उसके द्वारा इसे स्टार्ट किया गया था इजिप्ट में कैरियो में। क्यों? ताकि हमारा देश का जो इंडियन फूड, डांस, म्यूजिक है, इन सब के बारे में वहाँ पे अवेयर किया जा सके और हमारी जो रिलेशन है वो इम्प्रूव हो। इसके बाद हमने animal welfare board of India के बारे में डिस्कस किया, जो कि एक स्टेचुरी बॉडी है। कंटेक्स्ट क्या था वो भी हमने डिस्कस किया कि रिसेंटली इसका जो हेड ऑफिस है वो तमिलनाडु चेन्नई से अभी नॉर्थ इंडिया में मतलब हरियाणा में ट्रांसफर वो कर दिया गया है। काम भी हमने डिस्कस किया और सबसे इंपॉर्टेंट बात इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री के अंतर्गत यह आता है। इसके बाद हमने हेली टैक्सी सर्विसेज के बारे में डिस्कस किया जो कि बेंगलुरु में स्टार्ट हुई है सिटी से एयरपोर्ट को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए, ताकि लास्ट माइल कनेक्टिविटी वो स्टेबलाइज की जा सके। इसके बाद में जो नेक्स्ट न्यूज़ थी वो थी सुभाष चंद्र गर्ग कमेटी के बारे में। सुभाष चंद्र गर्ग कमेटी वो हमें यही ध्यान रखना है कि भाई टेक्नोलॉजी की हेल्प से फाइनेंशियल सर्विस है उसको ईजी करने के लिए किस तरीके से स्टेप उठाए जा सकें, इसके लिए कमेटी है वो स्टार्ट की है। तो फिनटेक के नाम से ये न्यूज़ है वो आ सकती है। इसके बाद भी हमने स्पेशल स्टेट के प्रोविजन देखे कि भाई स्पेशल स्टेट का क्या क्या फ़ायदा होता है और किस तरीके से आंध्र प्रदेश है वो स्पेशल स्टेट की मांग है वो कर रहा है। तो ये थी हमारी डिस्कशन। अब हम चलते हैं कल के कुछ क्वेश्चन की तरफ, ताकि हमारा जो क्वेश्चन का रिवीजन है वो हो सके। तो देखते हैं सबसे पहले आज का क्वेश्चन है वो कौन सा है। आज का सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है आपके लिए वो ये आता है, यहाँ पे वो आता है नमस्ते सलोन के बारे में। तो आपको ये बताना है कि नमस्ते सलोन है वो क्या है, क्या यह कोई इंडिया और चाइना के बीच में एक्सरसाइज है या फिर यह कोई बुक है, तो क्या इसके बारे में आपको बताना है। देखो नमस्ते सलोन है वो मेनली एक मैगजीन है जो है इंडिया और इसराइल के रिलेशन को इम्प्रूव करने के लिए, तो यह चीज़ हमें ध्यान रखनी है। इसके बाद में चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है डेंजर आइलैंड के बारे में। तो आपको ये बताना है कि डेंजर आइलैंड है वो कहाँ पे है, इसकी लोकेशन बतानी है। डेंजर आइलैंड क्यों सुर्खियों में था? देखो डेंजर आइलैंड है उसकी लोकेशन है वो है अंटार्कटिका ओशियन में। मेनली अंटार्कटिका जो हमारा कॉन्टिनेंट है उसके पास ही इसकी लोकेशन है। न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में भी इसीलिए था क्योंकि यहाँ पे नासा के द्वारा डिस्कवरी की गई थी कि यहाँ पे जो पेंगुइन होती हैं उनकी काफ़ी बड़ी मात्रा में तादाद में कॉलोनी है वो पाई गई थी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो आपको बताना है प्रसाद स्कीम के बारे में कि वह प्रसाद स्कीम है क्या वह टूरिज्म मिनिस्ट्री के द्वारा स्टार्ट की गई थी और प्रसाद स्कीम में जो 18 सिटीज़ हैं उनका चुनाव किया गया ताकि वहाँ पे डेवलपमेंट है वो किया जा सके। तो आपको बताना है कि इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। देखो दोनों के दोनों स्टेटमेंट हैं वो गलत हैं क्योंकि प्रसाद स्कीम है वो कल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा स्टार्ट की गई है और इसमें मेनली जो 12 जो सिटीज़ हैं उनको काउंट किया गया है ताकि वहाँ पे स्पिरिचुअल जो कनेक्टिविटी है वो बढ़ाई जा सके और लोगों का टूरिज्म फिर इनडायरेक्टली बढ़ेगा। तो ये उसका मेन मोटो था जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया है। तो फिलहाल आज की डिस्कशन में इतना ही। Thank you very much for discussion.